नमस्कार साथियों, स्वागत है आप अपने यूट्यूब चैनल SUCCESS KEY92 में। लगातार जो है सो पिछले दो दिनों से मैसेज पर मैसेज आ रहा था कि सर जो प्रैक्टिस सेट हुआ संडे को जो टेस्ट हुआ था उसका जो है छप्पन से लेकर के पचहत्तर तक का आंसर तो मिल गया है, लेकिन उसका सॉल्यूशन वीडियो उपलब्ध करा देते तो अच्छा रहता। तो चलिए इसी कड़ी में आप लोगों को जो है सॉल्यूशन वीडियो उपलब्ध कराया जा रहा है, जिसमें आपको छप्पन से लेकर के पचहत्तर तक के सभी प्रश्नों का आंसर जो है मिल जाएगा। यदि आप लोग चाहते हैं कि प्रैक्टिस सेट हम उपलब्ध कर मतलब आपको मिल जाए, जो BPSC प्रधान शिक्षक की यदि आप तैयारी कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपको सफलता मिले, तो निश्चित रूप से SUCCESS KEY92 का नोट्स कम से कम जरूर पढ़ लीजिए, नोट्स पढ़ लीजिए। निश्चित रूप से नोट्स अगर पढ़ लेंगे तो लगभग सभी चीज़ों का आपका सामान्य अध्ययन से लेकर के डीएलएड का सबका नोट्स है, नोट्स पढ़ लीजिए। और लाइव क्लास से अगर जुड़ना चाहें तो वो भी कर लीजिए। उसके लिए आपको eight nine six nine zero nine four one zero three एकदम इस नंबर पर आप व्हाट्सअप कर दीजिए और व्हाट्सअप करके जानकारी प्राप्त कर लीजिए। बहुत ही कम समय में बहुत ही आसानी से जो है सो आपको सरल भाषाओं में सब कुछ उपलब्ध कराया जा रहा है। चलिए ठीक है, तो शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न आपका है, दो संख्याओं का मौसो ग्यारह दिया हुआ है और लौसो जो है छह सौ तिरानवे दिया हुआ है, उनमें से एक संख्या इतना हो तो दूसरी संख्या। देखिए इसका फॉर्मूला होता है मौसो और लौसो दिया रहे तो फॉर्मूला होता है पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर एल सी एम गुने एच सी एफ। ठीक है, एकदम हम टाइम आपका किल नहीं करेंगे, इसलिए एकदम डायरेक्ट हम फार्मूला पर चले गए। तो पहली संख्या में एक संख्या आपको मालूम है सर सतहत्तर, और दूसरी संख्या आपको ज्ञात करना है दूसरी संख्या, तो दूसरी के लिए दूसरी रहने दीजिए। और एलसीएम आपको सर दिया हुआ छः सौ तिरानवे सिक्स नाइन थ्री, और एच सी एफ आपको दिया हुआ गुने एच सी एफ के लिए आपको दिया हुआ ग्यारह। इसी को हल कर लेंगे सर। इसको अगर सेकेंड संख्या जो होगा ये गुना में है सतहत्तर, तो ये बराबर के बाद इधर भाग में आ जाएगा सतहत्तर, इसी को काट दीजिएगा ग्यारह सत्तर सतहत्तर हो जाएगा, सात से इसको काटिएगा सात नंबर तिरसठ और सात नंबर तिरसठ निन्यानवे आपका सही आंसर हो जाएगा। निन्यानवे नंबर ए, तीसरे नंबर में है आपका निन्यानवे आपका सही आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला नंबर संतावन नंबर प्रश्न क्या कहता है। बहुत ही मजेदार प्रश्न सब दिए गए हैं जो कि एकदम निश्चित रूप से पूछा जाता है, वैसे ही प्रश्न सेट किए गए हैं। ठीक है, देखिए दो संख्या का गुणनफल इक्कीस सौ साठ है, मौसो इतना दिया हुआ है और जोड़ इतना दिया हुआ है, तो संख्या ज्ञात कीजिए। आप चाहें तो प्रश्न ऑप्शन से भी इसको हल कर सकते थे एकदम आसानी से। सबसे पहला देखिए दो संख्या गुणनफल इक्कीस सौ साठ है, इक्कीस सौ साठ है तो किस ऑप्शन से गुना करेंगे तो इक्कीस सौ साठ हो जाएगा। निश्चित रूप से आप इसको गुना कीजिएगा तो दो चौके आठ इकाई अंक हो जाएगा, इसका गुना कीजिएगा दो चौके आठ इसका भी हो जाएगा, इसका कीजिएगा तो आठ आठ चौसठ इकाई अंक हो जाएगा। निश्चित रूप से आपको पता चल गया होगा कि बी नंबर ऑप्शन जो है यही एकदम सही आंसर होगा, क्योंकि साठ को जब हम छत्तीस से गुना करेंगे तो ये एकदम कितना हो जाएगा छत्तीस छः दो सौ सोलह यानी इक्कीस सौ साठ आपका आंसर हो जाएगा। तो आंसर यहीं से आ जाता है बिना कुछ सोचने सोचे समझे। यहाँ पर मौसम इसका निकाल के देखिए तो भी बारह ही आएगा और इसको जोड़ के देखिए तो छियानवे ही आएगा। तो कुल मिलाकर के आप समझ सकते हैं ऑप्शन से ही निकाल लेते हैं, लेकिन यदि ऑप्शन से नहीं निकालना चाहे तो आपको प्रोसेस जो है थोड़ा सा लंबा है, कोई दिक्कत नहीं है, उसको भी आप देख सकते हैं, लेकिन ऑप्शन से बन ही रहा हो तो ज़्यादा सोचने की बात ही नहीं। आ जाइए अगला प्रश्न देखिए अंठावन कहता है वह छोटी से छोटी संख्या क्या होगी जो इतना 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 का जो है सो भाग देने पर सात शेष बचना चाहिए। सर सात शेष बचना चाहिए, पहले आप लघुत्तम ले लीजिए। पहला काम क्या कीजिए, लघुत्तम ले लीजिए पहले आप, ठीक है। लघुत्तम ऐसे लेंगे, यहाँ बारह है बारह है, पंद्रह है, इक्कीस है, छत्तीस है, अड़तालीस है। सर दो से लगाएँगे तो दो छः के बारह होता है, दो से लगाएँगे दो पंद्रह में नहीं लगेगा, इक्कीस में नहीं लगेगा सर, और छत्तीस का अठारह हो जाएगा, अड़तालीस का चौबीस हो जाएगा। इतना तो कर ही सकते हैं सर, फिर दो से एक बार और लगा दीजिए, द्वितीय छः हो जाएगा, पंद्रह का पंद्रह उतार दीजिए, इक्कीस का इक्कीस रहने दीजिए, दो नंबर अठारह, दो से बारह दूना चौबीस। एक बार सर तीन से लगा लीजिए ना, तीन एकम तीन, तीन पाँच पंद्रह, तीन सात इक्कीस, तीन तीन नौ और तीन चौके बारह। अब ये कुछ भी लगने वाला नहीं बचा है एकदम, तो गुना कर लेंगे, दो दूनी चार, चार तीन बारह, बारह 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 पाँच साठ, साठ छः सत्ते बयालीस, चार सौ बीस, चार सौ बीस दिया, यानी हो जाएगा बारह सौ साठ और बारह सौ साठ हो जाएगा चौके, तो ये हो जाएगा पाँच हज़ार चालीस। और जब पाँच हज़ार चालीस हो जाएगा, चूंकि सात शेष बचना चाहिए, तो पाँच हज़ार चालीस में इन सभी संख्या जो आपको पहले दी गई थी इन सबसे भाग लगेगा, लेकिन सात अगर जोड़ देंगे तो सब में सबसे तो लगेगा भी लगेगा, और सात से सात जो है शेष हर बार में बच जाएगा। यानी आपका एग्जैक्ट आंसर अगर देखा जाए तो पाँच हज़ार सैंतालीस आपका सही आंसर होगा। क्लियर है सर? आ जाइए अगले प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या कहता है? अगला प्रश्न कहता है कि एक समकोण त्रिभुज की आधार की ऊंचाई, सर समकोण त्रिभुज आप जानते हैं कुछ इस प्रकार का होता है, एक कोण नब्बे डिग्री का होना चाहिए तो ये हमारा समकोण हो जाता है। नहीं तो समकोण त्रिभुज में जो है आधार की लंबाई अर्थात नीचे वाला जो दिया गया है पार्ट, नीचे वा, नीचे वाला जो ये पार्ट दिया गया है सर, ये हमारा कितना दिया गया, पाँच दिया गया, ठीक है। अब उसके बाद कर्ण दिया हुआ तेरह सर, और कहता है क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, तो समकोण त्रिभुज के क्षेत्रफल के लिए फॉर्मूला एक बट्टा दो गुने आधार गुने ऊंचाई होता है, बी फोर आधार और एच फोर ऊंचाई। तो सर हम आधार ज्ञात कर लेंगे, क्योंकि यहाँ फॉर्मूला एक लगता है, कर्ण दिया रहे आधार दिया रहे, समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय लगता है, वहाँ पर रूट अंडर हो जाता है लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, सॉरी कर्ण स्क्वायर माइनस आधार स्क्वायर, ठीक है। चूंकि हमको ज्ञात करना है लंब, लंब ज्ञात करना है तो कर्ण स्क्वायर माइनस आधार स्क्वायर हो जाएगा। कर्ण हमारा कितना है सर, तेरह का स्क्वायर हो जाएगा, आधार हमारा कितना है तो पाँच का स्क्वायर हो जाएगा। अगर देखेंगे तेरह का स्क्वायर करके तो एक सौ उनहत्तर हो जाएगा, पाँच का स्क्वायर करेंगे पच्चीस हो जाएगा सर। इसको घटाएंगे तो एक सौ चौवालीस हो जाएगा, एक सौ चौवालीस के वर्गमूल सर बारह होता है। यानी कुल मिलाकर के हम अगर देखें तो हमारी जो है ऊंचाई जो है ये हमारा बारह निकल के आ गया, बारह आ गया। यानी आधार हमारा कितना था, एक बट्टा दो गुने हमारा ऊंचाई हो गया सर बारह, और हमारा जो आधार था वो हो गया सर पाँच। दो से काट देंगे बारह को, दो छः के बारह हो गया, और छः को पाँच से गुना करेंगे छः पाँच तीस हो जाएगा सर। आपका आंसर क्या आ गया, तीस आ गया। बिल्कुल कुछ कुछ सोचने की आवश्यकता नहीं है, आपका क्षेत्रफल तीस ही होगा। क्लियर है सर? आ जाइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। कहता है सर सवाल नंबर साठ आपका कहता है कि तीन संख्याएं हैं और तीन संख्या का जो है अनुपात दिया गया है, चार अनुपात पाँच अनुपात छः के अनुपात में यहाँ पर देख सकते हैं दिया हुआ है, और इसका औसत दिया हुआ पच्चीस सर। सर, सर जब अनुपात में दिया होता तो हम लोग क्या करते हैं, ऐसे लिखते हैं, अमूमन ऐसे लिखते हैं चार एक्स, चार एक्स प्लस हो जाएगा सर पाँच एक्स प्लस हो जाएगा सर छः एक्स हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। और औसत दिया है तब तीन हो गया संख्या, तो बट्टा हम तीन बराबर हो जाएगा पचहत्तर, पच्चीस सर ही हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। आप देखेंगे तो चार पाँच नौ और नौ छः कितना हो जाता है सर, तो पंद्रह एक्स हो जाएगा। पंद्रह एक्स बराबर सर नीचे में कितना है तीन है, उधर चला जाएगा तो पच्चीस दिया हो जाएगा पचहत्तर सर। जब पंद्रह एक्स बराबर पचहत्तर तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा सर, एक्स बराबर पंद्रह पच्चीस पचहत्तर होता है, पाँच आ जाएगा सर।
आपका अनुपात में ये पहला चार था सर तो पहली संख्या आपकी हो जाएगी चार गुने पाँच हो जाएगा, चार पाँच छः बीस हो जाएगा सर। दूसरा अगर देखें पाँच है तो पाँच गुने पाँच हो जाएगा, पाँच पच्चीस हो जाएगा। और तीसरा अगर देखें तो छः गुने पाँच हो जाएगा, छः पाँच छः तीस होगा। आप ठीक से देखें सर, सबसे बड़ी संख्या आपको ज्ञात करनी है और आपका जो बड़ी संख्या है वो आपको कहीं ना कहीं थर्टी दिखाई दे रहा होगा स्पष्ट रूप से। तो तीस हो जाएगा आपका एग्जैक्ट आंसर। यहाँ पर जो दे रहे हैं सी, देख रहे हैं सी नंबर, वो ऑप्शन हो जाएगा। यहाँ जो एक्स का वैल्यू आया था सर, ये एक्स का वैल्यू पाँच, इसी एक्स का वैल्यू ये इस तीनों में आपको पुट अप कर देना है। चार पाँच छः बीस, चार पाँच छः पच्चीस और पाँच छः तीस हो जाएगा। ठीक है, आ जाइए अगला प्रश्न देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर इकसठ क्या कहता है। एक लंबवृत्तीय शंकु की ऊंचाई सर 200 प्रतिशत वृद्धि करनी है। ऊंचाई में 200 प्रतिशत वृद्धि करनी है, आधा अर्ध व्यास मतलब त्रिज्या होता है, जैसे 50 प्रतिशत कमी करनी है तो आयतन ज्ञात करना है। सर हम पिछली कक्षा में भी आपको बता दिए थे कि जब आयतन की बात होती है तो आपको तीन बार इसको जोड़ या घटाव करना है, लेकिन इस बात का हमें ख्याल रखना है कि त्रिज्या, चूंकि आयतन में फॉर्मूला होता है एक बट्टा तीन पाई आर स्क्वायर एच, यानी पाई आर, ये एक बट्टा तीन पाई तो कांस्टेंट है, इसको खत्म कर लीजिए, और ये बच गया आर स्क्वायर और एच बच गया। तो आर दो बार आएगा और एच एक बार आएगा, तो एच हमारा जब एक बार आएगा तो चलिए इसको हम काम कर ही लेते हैं। एच जब एक बार आएगा सर तो देख लेंगे, एच मतलब दो सौ प्रतिशत है तो लिख दीजिए पहले दो सौ, अब वृद्धि हो रहा तो प्लस में लिखेंगे, अब पचास प्रतिशत कमी हो रहा तो लिख दीजिए माइनस पचास, फिर क्या कीजिए यहाँ पर लिख दीजिए प्लस, ये हो जाएगा दो सौ गुने हो जाएगा माइनस पचास, अब बट्टा हम कर देना है सौ, यानी एक बार दोनों को जोड़ना या घटाना है और एक बार आपको क्या कर देना है, दोनों को गुना कर देना है। तो यहाँ पर देखिए तो एक जीरो से एक जीरो खत्म हो जाएगा, ये पाँच दूनी दस, दो से काटेगा तो इसको एक सौ हो जाएगा, माइनस एक सौ होगा, प्लस माइनस माइनस एक सौ, इधर आ गया माइनस एक सौ, इधर दो सौ में से पचास जाएगा सर तो कितना बचेगा, तो एक सौ पचास बचेगा, एक सौ पचास में से एक सौ जाएगा तो पचास बचेगा प्लस में। अब ये पचास प्लस में है सर, तो ये तो हमारा हो गया, एक बार ले लिए ऊंचाई और एक बार हमने ले लिया अर्धव्यास यानी त्रिज्या। अब त्रिज्या चूंकि इसमें दो बार फॉर्मूला होता है तो एक बार और चाहिए, तो पचास प्रतिशत और कमी करना है तो माइनस पचास लिख लीजिए, और इसमें फिर इस माइनस पचास से गुना करके जोड़ दीजिए, जोड़ देना है किसको, तो पचास को गुना करके माइनस पचास से। अब आ जाइए बट्टे में एक सौ कर लीजिए, पचास दूनी एक सौ, दो से काट दीजिएगा पच्चीस, माइनस पच्चीस हो जाएगा सर, माइनस पच्चीस, ये पचास पचास खत्म हो जाएगा। आप देख पा रहे होंगे कि जब माइनस पच्चीस है इसका मतलब ये क्लियर है कि पच्चीस प्रतिशत की कमी होने वाली है, पच्चीस प्रतिशत यानी राउंड फिगर में आप देखें तो लास्ट में क्या माइनस पच्चीस बचता है, दो बार हमने किया है, त्रिज्या को दो बार लिया, चूंकि त्रिज्या दो बार था, ऊंचाई को एक बार हमने लिया चूंकि एक बार ही था, तो पच्चीस प्रतिशत कमी आपकी एकदम सी आंसर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए सिक्सटी टू नंबर, बासठ नंबर कहता है एक बेलन और एक शंकु के त्रिज्या का अनुपात इतना दिया हुआ है सर, उसकी ऊंचाई का अनुपात ये दिया हुआ था, आयतन का अनुपात चाहिए। सर बेलन के बेलन के आयतन में फॉर्मूला लगते हैं पाई आर स्क्वायर एच और शंकु का आयतन में लगते हैं एक बट्टा तीन पाई आर स्क्वायर एच. आप त्रिज्या पर मत जाइए कि सेम चीज का है सर लिख दिया, ऐसा कोई ये बात नहीं है, तीन उलट के ऊपर चला जाएगा, हमको ये दिखाना है कि तीन उलट के ऊपर चला जाएगा, यानी थ्री और आर स्क्वायर, ऊपर हमारा चूंकि बेलन है तो बेलन वाला त्रिज्या सर पहले दिया हुआ तो गुने तीन के स्क्वायर लिख देंगे, और गुने एच इसका पहला ऊंचाई हो जाएगा यहाँ से देख लीजिए तो दो हो जाएगा। और नीचे आ जाएगा sir R square H, R ये किसका? तो शंकु का शंकु का आर कितना है सर? चार का स्क्वायर है। और ऊंचाई इसका कितना है सर? तो तीन है तो गुने तीन कर लेंगे। अब इसी को सर हल कर लेना, एक तीन से एक तीन खत्म हो जाएगा सर, तीन तिया नौ, नौ दूनी ऊपर हो जाएगा अट्ठारह सर, और नीचे आ जाएगा चार चौके सोलह सर। इसको अगर हम काटते हैं तो दो से कट जाएगा, दो नौ में अट्ठारह, दो आठ सोलह, नौ अनुपात आठ वाला आपका एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है सर, तो इस प्रकार से बना सकते हैं। अगला सवाल देखिए तिरसठ नंबर क्या कहता है? तिरसठ नंबर कहता है किसी धन के, किसी घन के विकर्ण की लंबाई छः सेंटीमीटर है और इसका आयतन कितना होगा। देखिए ये सब घन और घनाभ जो है आपको क्लास सेवन से पढ़ते हैं। घन का विकर्ण जो होता है वो रूट थ्री गुने भुजा होता है, फॉर्मूला आपको पता ही है। रूट थ्री गुने भुजा हो गया ये छः सेंटीमीटर, तो भुजा आपका कितना हो गया? भुजा हो जाएगा आपको छः बट्टा रूट थ्री। अब चूंकि आयतन चाहिए तो आयतन घन का क्या होता है? भुजा क्यूब होता है, भुजा क्यूब होता है, इसको आप तीन बार लिख लीजिए इसी को छः बट्टा रूट थ्री, छः बट्टा रूट थ्री ऐसे करके आप इसको कुल मिला के देखिए root three root three three हो जाता है तो तीन से छः को काट दिए, तीन दूनी छः ये आपका हो गया, यानी छः छः छत्तीस दूनी बहत्तर कुल मिलाकर के आपको जो है यहाँ पर दिखाई देगा। देखिए छः ये हो गया छः और ये हो गया छः छः छत्तीस और ये दो बहत्तर, नीचे बच गया रूट थ्री, यानी बहत्तर बट्टा रूट थ्री बच जाता है। आप हर का परमेयकरण करेंगे, रूट थ्री बट्टा रूट थ्री कर लेंगे तो ये हमारा हो जाएगा रूट थ्री गुने रूट थ्री, फिर थ्री हो जाएगा, और थ्री से काटेगा बहत्तर को तो ये हो जाएगा चौबीस रूट थ्री आपका एग्जैक्ट आंसर आएगा। हर का परमेयकरण यहाँ पर करना पड़ता है क्योंकि नीचे में आप रूट में नहीं छोड़ सकते हैं, तो चौबीस रूट थ्री वाला आपका सही आंसर होगा। आइए देखिए अगला प्रश्न नंबर 64 क्या कहता है, एक घन के विकर्ण की लंबाई नौ रूट थ्री है। घन के विकर्ण जैसे ही आया आप रूट थ्री हटा दीजिए, रूट थ्री गुने भुजा होता है, रूट थ्री गुने भुजा आपका नौ आ गया, नौ रूट थ्री आ गया, रूट थ्री रूट थ्री काट लीजिए, भुजा आपका नौ हो गया, भुजा आपका नौ हो गया। पृष्ठीय क्षेत्रफल चाहिए तो घन के, घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, पृष्ठीय क्षेत्रफल के लिए क्या फॉर्मूला होता है, ये फॉर्मूला होता है सिक्स इंटू भुजा स्क्वायर। तो सिक्स आपका सिक्स रहेगा, नौ के स्क्वायर इक्यासी कर लीजिए, छः एकम छः हो जाएगा कुल मिलाकर के, और छः आठ अड़तालीस हो जाएगा, यानी चार सौ छियासी आपका सही आंसर होगा। ठीक है, चार सौ छियासी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। आइए अगला सवाल देख लीजिए, मजेदार प्रश्न है, VVI प्रश्न इसको आप कह सकते हैं। दो घनों के आयतन का अनुपात 27 अनुपात जो है चौंसठ दिया गया है, तो इसके संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल चाहिए। देखिए सीधा सीधा बात है, जब आयतन दिया हुआ है तो आयतन घन का आयतन होता है, भुजा क्यूब होता है, तो यानी क्यूब में होगा ये दिया हुआ, क्यूब में है तो ये भुजा इसका क्या हो जाएगा, तीन का क्यूब सत्ताईस और चार का क्यूब चौंसठ होता है, तो भुजा जो हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा थ्री अनुपात फोर। और जब क्षेत्रफल की बात हो जाए तो स्क्वायर कर देना, तीन के स्क्वायर नौ और चार का अनुपात अनु, ये सोलह, चार के स्क्वायर सोलह, तो नौ अनुपात सोलह आपका एग्जैक्ट आंसर होगा। ठीक है, तो ये एकदम नौ अनुपात सोलह हो जाएगा। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। किसी घन की प्रत्येक भुजा को दो गुना करने पर इसके संपूर्ण पृष्ठ के क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? सर दो गुना करने की बात हो रही है तो 200 प्रतिशत वृद्धि हो जाएगी, कुछ नहीं सोचना है। ठीक है, दो गुना मतलब 200। अब कहिएगा कैसे प्रतिशत बनता है, तो ये भी समझ लीजिए। अगर मान लीजिए घन का भुजा ए है, ए है तो पृष्ठीय क्षेत्रफल छः ए स्क्वायर होता है, और जब घन को इसको दुगुना करेंगे टू ए हो जाएगा तो पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, सिक्स इंटू टू ए का स्क्वायर हो जाएगा, यानी छः गुने दो के स्क्वायर चार, चार ए स्क्वायर, यानी कुल मिलाकर देखेंगे तो कितना हो जाएगा ये चौबीस, चौबीस ए स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, अच्छा एक चीज देखिए, हाँ सॉरी देखिए, हाँ वृद्धि ज्ञात करना था, देखिए 200 नहीं होगा। अब देखिए हल करने पर पता चल रहा है, यहाँ देखिए इसको घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, वृद्धि कितना हुआ सर, तो छः एस चौबीस हो गया, तो अट्ठारह ए स्क्वायर की वृद्धि हुई है। और कितना पर हुआ तो छः ए स्क्वायर से अट्ठारह हो गया, कितना गुना है तो तीन गुना हुआ, तो तीन सौ प्रतिशत की वृद्धि इसमें होगी, ठीक है। कितना होगा, तीन सौ प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी। यहाँ चूंकि क्षेत्रफल की बात हो रही है इसलिए ये तीन सौ प्रतिशत की वृद्धि होगी, ठीक है। छः त्रिक अठारह होगा इसलिए तीन सौ प्रतिशत होगा, क्लियर। या और इसको निकालना चाहते तो इसको कर सकते थे अट्ठारह ए स्क्वायर नीचे छः ए स्क्वायर और गुने एक सौ करते, अपने ए स्क्वायर स्क्वायर खत्म, छः त्रिक अठारह, तीन गुने एक सौ, तीन सौ प्रतिशत। क्लियर है सर, कोई दिक्कत नहीं। आ जाइए अगला देख लीजिए, सड़सठ नंबर प्रश्न आपको क्या कहता है, किसी धन का पाँच प्रतिशत साधारण ब्याज की दर से चार साल में आठ सौ रुपया है, यानी आठ सौ रुपया जो है ये ब्याज है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ब्याज है, आठ सौ रुपया हो जाता है, यानी साधारण ब्याज की दर से ब्याज हो जाता है आठ सौ रुपया। तो धन बताएं सर, एक ही सूत्र होता है आपको P R T by hundred होता है सिंपल इंटरेस्ट में। क्या होता है सिंपल इंटरेस्ट में, पी गुने आर गुने टी बट्टे हंड्रेड। आपको क्या मालूम है, तो एस आई मालूम है सर आठ सौ बराबर पी नहीं मालूम है तो पी ज्ञात करना, आर मालूम है पाँच और टी मालूम है सर चार बरस, बट्टा में हो जाएगा एक सौ, पाँच चौके बीस होता है सर, बीस काट दीजिएगा, बीस पाँच एक सौ और ये आठ पाँच चालीस हो जाएगा, नीचे भाग में है पाँच, इधर गुना में आ जाएगा तो आठ पाँच चालीस यानी चार हज़ार आ जाएगा, जो कि पी का वैल्यू हो जाएगा सर, ठीक है, क्लियर है। आ जाइए अगला प्रश्न देखिए, अड़सठ नंबर प्रश्न आपका क्या कहता है, कोई धन साधारण ब्याज की दर से निश्चित तीन वर्ष में 815 है सर और चार वर्ष में आठ सौ चौवन होता है। यानी देखिए अगर तीन वर्ष में 815 है सर और चार वर्ष में आठ सौ चौवन है तो एक वर्ष के अंतर में कितना का वृद्धि हुआ है, तो देखिए तो उनचालीस रुपये की वृद्धि हुई है। कितने की वृद्धि हुई सर, एक वर्ष में यदि उनचालीस रुपये का वृद्धि हुआ तो तीन वर्ष में सर उनचालीस गुने तीन यानी एक सौ सत्रह रुपये की वृद्धि हुई होगी। और 815 रुपया तीन वर्ष में मूलधन और ब्याज मिला करके है, इसी 815 में से यदि 117 को घटा लिया जाए तो छह सौ अंठानवे हो जाएगा, जो कि आपको मूलधन इसका हो जाएगा, यही छह सौ अंठानवे होगा। इस 803 वर्ष में 815 होने का क्या मतलब हुआ, मूलधन और ब्याज दोनों को इसमें जोड़ा जा चुका है, नहीं चार वर्ष में आठ सौ चौवन तो मूलधन और ब्याज सब जुड़ा हुआ, तो इस तरह से छह सौ अंठानवे आपका सही आंसर हो जाएगा। आइए सर उनहत्तर नंबर देख लेते हैं। उनहत्तर नंबर प्रश्न कहता है किसी एक निश्चित दर से कोई धन छह वर्षों में दो गुना हो जाता है तो यह वर्ष कितने वर्ष कितने यह धन कितने वर्ष में जो है चार गुना हो जाएगा। सर फार्मूला होता है जैसे छह वर्ष में दो गुना है तो जितना गुना कहे तो उतना माइनस एक कर लीजिए, और जितना वर्ष दिया रहे तो उसको नीचे में लिख दीजिए, और बराबर में यही कहता है चार गुना तो चार माइनस एक कर लीजिए, और कितने वर्ष कह रहा है तो ये वर्ष आप अपने मन से यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह या एक्स ले लीजिए। इसी को हल करिएगा, दो में से एक गया एक बटे छः बराबर तीन बटे एक्स सर, एक्स एकम एक्स और छह त्रिक अट्ठारह वर्ष में सर चार गुना हो जाएगा। कितना गुना हो जाएगा, अगर छः वर्ष में दो गुना होता है तो अट्ठारह वर्ष में जो है ये निश्चित रूप से चार गुना हो जाएगा। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या कहता है।
कहता देखिए कि अठहत्तर सौ रुपये है, अठहत्तर सौ रुपये है और जो है पाँच प्रतिशत जो सॉरी अठहत्तर सौ नहीं है, आठ सौ रुपये, सत्तर है, सत्तर प्रतिशत, आठ सौ रुपये पाँच प्रतिशत पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करना है। सर देखिए जब चक्रवृद्धि ब्याज की बात आ जाए, कंपाउंड इंटरेस्ट की बात आ जाए, तो बेहतरीन ढंग से क्लास में बताया गया है आपको जो दर दिया हुआ पाँच प्रतिशत सर, तो पाँच बट्टा एक सौ कर लीजिए, इसको काट लीजिए, पाँच कम पाँच बीस पाँच एक सौ एक बट्टे बीस हो जाएगा सर। इसको क्रॉस जो ऐसे नीचे से ऊपर वाले को जोड़ लीजिए तो इक्कीस बट्टा बीस हो जाएगा। ऊपर वाले को सर मिश्रधन कहते हैं, नीचे वाले को मूलधन कहते हैं सर, और दोनों के अंतर को ब्याज कहते हैं। लेकिन अभी नहीं कहेंगे, क्योंकि दो वर्ष का है तो दो से हम पहले वर्ग कर लेंगे और तब हमारा वो क्लियर होगा, ऊपर वाला मिश्रधन नीचे वाला हो जाएगा। यहाँ दो वर्ष है तो दो बार पहले इसको गुना कर लेंगे, इक्कीस इक्कीस से चार सौ इकतालीस हो जाएगा और नीचे बीस के बीस का जो होगा चार सौ हो जाएगा। अब देखिए जो हमारा मूलधन है, यह मूलधन जो है आठ सौ रुपया दिया हुआ है, तो यहाँ देखेंगे चार सौ को आठ सौ बनाने के लिए चूंकि दो से गुना करना पड़ेगा आपको, कितना से चार सौ आठ सौ दो से गुना करना करिएगा तो ये आठ सौ हो जाएगा, आठ सौ होगा। तो दो से गुना कीजिए इसमें भी तो ये आठ सौ बेरासी हो जाएगा और ये हमारा मिश्रधन हो जाएगा। तो मूलधन अगर आठ सौ है, मिश्रधन हमारा आठ सौ बेरासी है, तो ब्याज हमारा बेरासी रुपया होगा कि नहीं होगा? होगा। एक एक तरीका। दूसरा तरीका कि हम 400 को दो से गुना करके यदि 800 पुराते हैं तो इसके अंतर को मिश्रधन में से मूलधन गया तो हो जाएगा मिश्रधन 441 है और मूलधन हमारा 400 है, तो ये इकतालीस रुपया क्या हो जाएगा हमारा ब्याज हो जाएगा। और ये कितने दिनों के लिए है? दो वर्ष के लिए है, सॉरी ये दो गुना करने पर हो रहा है आठ सौ, दो गुना कीजिए इकतालीस दूनी क्या हो जाएगा बेरासी आपका एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है सर? आ जाइए अगले प्रश्न को देख लेते हैं। एक आयत है सर, एक आयत की आयत की लंबाई चौड़ाई का अनुपात दिया हुआ देख लीजिए, ये चार अनुपात पाँच और परिमाप अट्ठारह है, तो इसके लिए विकर्ण की लंबाई ज्ञात कीजिए। बहुत ही मजेदार प्रश्न है। देखिए सबसे पहले तो परिमाप जो होता है वो फॉर्मूला होता है two into L plus B होता है, आपको पता होना चाहिए, अट्ठारह है ये दिया हुआ। और एल और बी जो अनुपात में है तो चार और पाँच कितना हो गया, पाँच चार नौ हो गया, तो नौ एक्स गुने दो बराबर हो गया अट्ठारह, यानी अट्ठारह एक्स बराबर अट्ठारह, तो एक्स की वैल्यू कितना हो जाएगा दो। अगर एक्स की वैल्यू दो है सर तो यहाँ ध्यान देंगे, अगर एक्स का वैल्यू दो है तो ये अगर चार है तो ये हमारा ये हमारा चार है अगर, तो क्या हो जाएगा हमारा ये चार चार अठारह अठारह कट जाएगा, एक्स की वैल्यू एक आएगा, एक सॉरी एक, तो यहाँ अगर चार है तो चार एकम चार हो जाएगा हमारा, और पाँच है तो पाँच एकम पाँच हो जाएगा। क्लियर है? ये हमारा लंबा, ये हमारा अगर चौड़ाई लंबाई चार हुआ, चौड़ाई पाँच हो गया, चौड़ाई जो भी मान लीजिए उल्टा सीधा कुछ नहीं, ये लंबाई चौड़ाई। चूंकि इसके विकर्ण ज्ञात करना, विकर्ण में होता है रूट अंडर एल स्क्वायर जोड़ बी स्क्वायर। एल अगर अगर चार है तो चार के स्क्वायर और बी अगर पाँच है तो पाँच के स्क्वायर, तो चार चौके सोलह और पाँच पच्चीस, पच्चीस सोलह होता है रूट इकतालीस आपका सही आंसर होगा। चूंकि इकतालीस का आप वर्गमूल नहीं निकाल सकते हैं तो रूट इकतालीस आपका एग्जैक्ट आंसर होगा। क्लियर है सर? आ जाइए बहत्तर नंबर देख लेते हैं। एक त्रिभुज की बात और एक त्रिभुज तीनों भुजाओं तीन अनुपात चार अनुपात पाँच है, इसकी परिमाप एक सौ बीस है, तो उद्यान में सबसे बड़ी बड़ी भुजा के विपरीत शीर्ष से लंबवत जो है इसकी दूरी कितने मीटर होगी। अब ध्यान देंगे सर इसमें तीन अनुपात चार अनुपात पाँच का अनुपात है भुजा का और परिमाप 120 है, सीधा जोड़ दीजिए पाँच चार नौ तीन बारह, यानी बारह एक्स का वैल्यू 120 है तो एक्स की वैल्यू सर हो जाएगा दस। जब एक्स का वैल्यू आपको दस है तो तीन दहाई तीस और चार दहाई चालीस और पाँच दहाई पचास ये भुजा की लंबाई हो जाएगी। उधर इसमें कहता है सबसे बड़ी भुजा के विपरीत शीर्ष से लंबवत दूरी कितने मीटर होंगे। अब यहाँ ज्ञात क्या करना, देखिए इस तरह का हो जाएगा आपका त्रिभुजाकार, ये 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 मान लीजिए इस तरह से भुजा दिया हुआ है, ये तीस है, ये चालीस है, ये पचास है, है कि नहीं। अब इसमें क्या ज्ञात करना है, तो ये विकर्ण तरह से एक तरह से ज्ञात करना है, एक तरह से कहिए तो इसका हम पहले क्षेत्रफल निकालेंगे, ठीक है। इसका आप क्षेत्रफल निकाल लीजिएगा विषमबाहु त्रिभुज वाला सूत्र से, ठीक है। क्षेत्रफल निकाल लीजिएगा, क्षेत्रफल जितना आएगा उसको एक बट्टा दो गुने आधार गुने ऊंचाई करके एक बट्टा दो गुने आधार पचास मान लीजिएगा, ऊंचाई जो हो जाएगा आपका एच हो जाएगा, उसी के बराबर क्षेत्रफल को कर दीजिएगा, जो आएगा वही एच का आपका वैल्यू हो जाएगा, ठीक है। कर लीजिएगा इस चीज़ को। आइए अगला देख लेते हैं, तिहत्तर नंबर क्या कहता है, तिहत्तर नंबर है एक समबाहु त्रिभुज की भुजा का क्षेत्रफल अगर नहीं बनेगा तो कमेंट हमको कर दीजिएगा, तो हम उसको अगले वीडियो में आपको मतलब कर देंगे, ठीक है। एक समबाहु त्रिभुज के का जो क्षेत्रफल है ये चार रूट थ्री है, तो इसकी भुजा की लंबाई, समबाहु त्रिभुज क्षेत्रफल क्या होता है, रूट थ्री बट्टा फोर गुने भुजा स्क्वायर, ये होता है बराबर चार रूट थ्री है, तो root three root three cancel, A square बराबर चार चौके सोलह हो जाएगा, यानी ए बराबर आपका चार आ जाएगा। भुजा चार हो गया, एकदम आराम से चार हो गया आपका, बिल्कुल कोई सोचने की बात नहीं, आंसर हो गया। यदि किसी आयत की लंबाई में साठ प्रतिशत की वृद्धि कर दी जाए तो चौड़ाई में कितना प्रतिशत कमी होगी, कोई परिवर्तन ना हो। सीधी सीधी बात है, अगर मान लेंगे एक सौ था उसका लंबाई और साठ प्रतिशत वृद्धि करेंगे तो एक सौ साठ हो जाएगा। आप कहता चौड़ाई में कितना प्रतिशत कमी किया जाए, यहाँ की एक सौ पर आ जाए क्षेत्रफल, ठीक है, तो कितना कीजिएगा, तो देखिए कि एक सौ है और एक सौ साठ में कितना का वृद्धि हुआ था, सिक्सटी का, और ये कमी करना कितने, तो एक सौ साठ में, एक सौ साठ बट्टा में कर दीजिए, गुने एक सौ हो जाएगा। इसी को हल कर लीजिए, जीरो जीरो खत्म, चार से काटिएगा, चार से पच्चीस चौके एक सौ, चार चौके सोलह, चार होता है, दो दूनी चार हो जाएगा, तीन दूनी छः, पच्चीस या पचहत्तर बट्टे दो होगा आपको साढ़े सैंतीस साढ़े सैंतीस के आसपास, साढ़े सैंतीस प्रतिशत अगर कमी किया जाएगा एक सौ साठ में तो ये आपका एक सौ के बराबर आ जाएगा, ठीक है। आइए एक और लास्ट क्वेश्चन पचहत्तर नंबर देख लेते हैं। दो वर्ग के क्षेत्रफल का अनुपात अगर एक अनुपात दो है तो इसके परिमाप क्या हो जाएगा। सर जो भुजा होता है ना वही परिमाप होता है। क्षेत्रफल अगर दिया हुआ है आपको एक अनुपात दो दिया हुआ है तो भुजा जो हो जाएगा वो रूट करेंगे, रूट करेंगे दोनों का, तो एक का वर्गमूल तो एक ही होता है, लेकिन दो का वर्गमूल होता है, यानी दो का वर्गमूल जो हो जाएगा वो रूट दो ही रह जाएगा, एक अनुपात रूट दो आपका दूसरा आंसर है। तो इस प्रकार जो है सो आप चाहते हैं कि तेज तर्रार एकदम कहते हैं ना उसको फर्राटेदार तरीके से यदि गणित सीखना चाहें तो निश्चित रूप से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने मित्रों के साथ दोस्तों के साथ शेयर भी किया कीजिए। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।